नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Exam Tricky में। दोस्तों, education in the emerging Indian society and school administration second year के लिए सभी स्टूडेंट का कॉमन पेपर है, चाहे आप आईडीडी से हो, चाहे आप एचआई से हो या आप वीआई से हो, ये सब्जेक्ट सभी को पढ़ना है। और इस सब्जेक्ट में यूनिट 1.1 आपकी कवर करवा दी गई थी और आज हम लोग यूनिट 1.2 पर चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर education in the twenty first century in India, भारत में 21वीं सदी में शिक्षा, 21वीं सदी की शिक्षा कैसे चल रही है, कौन-कौन सी चीज़ें यहाँ पर लाई गई, क्या-क्या बदलाव हुए पहले से और अब की शिक्षा में क्या अंतर है, ये सारी चीज़ें आज हम लोग जानेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। और सभी मित्र, आप सभी का एक उत्तरदायित्व तो है, अपने सभी ग्रुप में एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। सबसे पहले 21वीं सदी में भारत में शिक्षा और विशेष रूप से विशेष शिक्षा के क्षेत्र में बहुत सारे महत्वपूर्ण बदलाव किए गए, जिनमें शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक, संवेदी विकास में असमानताएं या सीमाएं होती हैं। ऐसे बच्चे जो हमारे स्पेशल बच्चे हैं, विशेष शिक्षा है, जहां पर आपको शारीरिक रूप से अक्षम बच्चा मिलेगा, मानसिक रूप से अक्षम मिलेगा, संवेदी हानियां होंगी, तो ऐसी जगह पर क्या होगा कि बच्चे की सीमाएं जो होंगी वो कम होंगी, उन्हें सामान्य शिक्षा प्रणाली में समायोजित करना मुश्किल होता है। तो इसके लिए भी जब जो हमारे विशेष बच्चे हैं इनके लिए भी जब सामान्य शिक्षा प्रणाली में थोड़ा सा बदलाव किया गया तो सामान्य बच्चों के साथ में सामान्य बच्चों के साथ में विशेष बच्चों को लाने की बात की गई, जिसको हम लोगों ने नाम दिया कि भैया हर प्रकार का बच्चा बैठेगा, तो इसको हम लोग कहते थे समावेशी शिक्षा। इसी को हम लोग क्या कहते थे? समावेशी शिक्षा। तो जब सामान्य शिक्षा प्रणाली में समायोजित करना मुश्किल होता है बच्चों को, तो भैया सबसे पहले जानेंगे नीतियों और योजनाओं में सुधार। 21वीं सदी में क्या किया गया, जो भी समावेशिता या जो भी नीतियाँ बनाई गई उनमें काफ़ी सुधार किया गया। जैसे आपका सर्व शिक्षा अभियान एस एस ए, सर्व शिक्षा अभियान, तो आपको होगा सर 2001 में इसको शुरू किया गया और यहीं से आपके 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे थे इनको निःशुल्क शिक्षा की बात की गई और इसको ही आगे बढ़ाया गया, इसको ही आगे बढ़ाया गया आपका आर टी ई एक्ट 2009 के रूप में। इसको ही आगे आपका बढ़ाया गया right to education act free and compulsory education 2009 के रूप में। सभी बच्चों के लिए शिक्षा सुनिश्चित करना ये आपके सर्व शिक्षा अभियान में था। इसी के तहत आपका प्राथमिक विद्यालयों की दूरी और माध्यमिक विद्यालयों की दूरी डिसाइड की गई। और आगे बात कर लेते हैं हम लोग समग्र शिक्षा अभियान। यह योजना आपकी 2018 में लागू की गई और यह इसका एक उन्नत संस्करण है, यानी कि 2001 के बाद में आपका 2009 में और उसके बाद में 2018 में जो आपका समग्र शिक्षा अभियान आया, ठीक है। यह सामान्य और विशेष दोनों प्रकार के बच्चों के लिए समावेशी शिक्षा पर जोर देता है। समग्र शिक्षा अभियान जो आया वो सभी बच्चों के लिए, सामान्य बच्चे और विशेष बच्चों के लिए समावेशी शिक्षा पर जोर देता है। इसके बाद में अब 18 के बाद में आप सभी को पता कि 2020 में क्या आया, तो आपको हो गया सर राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई। और राष्ट्रीय शिक्षा नीति पे अगर हम लोग बात करेंगे तो समावेशी शिक्षा पर विशेष ध्यान दिया जाने लगा। जितने भी हमारे विशेष बच्चे हैं इनके लिए, जो बच्चे हमारे मुख्य धारा से नहीं जुड़ पा रहे हैं, हमारे समाज में नहीं जुड़ पा रहे हैं, इनको भी इस समाज में शामिल करने पर जोर दिया गया और समावेशी शिक्षा लाई गई। समावेशी शिक्षा जितने भी हमारे बच्चे मुख्य धारा में नहीं हैं, समावेशी शिक्षा के तहत विशेष बच्चों को और सामान्य बच्चों को कह सकते हैं कि ऐसे पढ़ाने की नीतियां अपनाई जाएं जिसके लिए विशेष शिक्षकों की नियुक्ति की जाए, जिसमें बच्चों की ज़रूरत के अनुरूप जो भी चीज़ें हों वो तैयार की जाएं। जैसे अब मान लो बच्चा नहीं चल पा रहा है, बच्चा ट्राईसाइकिल से जा रहा है और उसको दूसरे मंजिल पे जाना है, तो उसको हमने रैंप की व्यवस्था करवा दी। बच्चा बैठने में अक्षम है तो हमारी जो वेस्टर्न टॉयलेट होती है उसका हमने प्रयोग करवा दिया। बच्चा देख नहीं पा रहा है तो हमने ब्रेल लिपि का प्रयोग करवा दिया।
ऑडियो बुक्स का प्रयोग करवा दिया। जो हमारे बच्चे, नेत्रहीन बच्चे या श्रवण बाधित बच्चों के लिए हमने साइन लैंग्वेज का प्रयोग करवा दिया। या जो हमारे ऐसे बच्चे जो बौद्धिक अक्षम बच्चे हैं उनके लिए हमने ऐसा एडेप्टेशन लाया, ऐसा अनुकूलन लाया गया जिससे कि वे भी चीज़ों को अच्छे से सीख सकें और उनका ज्ञान स्थायी रह सके। तो ये सारी चीज़ें हमारे 21वीं सदी में की गई। नेक्स्ट, शिक्षकों के प्रशिक्षण पर जोर दिया गया कि भाई जो शिक्षक हैं ये भी प्रशिक्षित हों और इनके लिए भी मानकों का निर्धारण बेहतर रूप से किया जाए। ऐसे ही चाहे वो सरकारी संस्थान हो या निजी संस्थान हो, अगर उनके पास प्रशिक्षण नहीं है तो वो किसी भी प्रकार से बच्चों को नहीं पढ़ा सकते। तो जो भी इन बच्चों की ज़रूरत की चीज़ें हैं, विशेष बच्चों के लिए जो भी प्रशिक्षण है, जो भी निजी संस्थान है, विशेष शिक्षकों के लिए और विशेष प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाए जाएं, ये सारी चीज़ें। और इसी के तहत आपका आरसीआई भी आया, रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया भी आया, आरसीआई भी आया, जहां पर संस्थान भी खोले गए, पेशेवरों को प्रशिक्षित भी किया गया और दिव्यांग बच्चों को बेहतर बनाने के लिए सबको बेहतर बनाया गया और इनको दिव्यांग बच्चों को बेहतर बनाने के लिए जो भी योजनाएं हैं वो चलाई गई। जो भी एक्ट थे इसके बाद में आरसीआई के बाद में आप लोगों ने फर्स्ट ईयर में ही पढ़ा, पीडब्ल्यूडी एक्ट आया आपका, उसके बाद में आपका आरपीडब्ल्यूडी एक्ट आया, हाँ, और उसी के बीच में आपका इन दोनों के बीच में 1999 में आपका जोड़ दिया गया। तो आपने कहा sir NTA national trust act आया, तो इसके बाद में ही धीरे-धीरे संशोधन होना स्टार्ट हो गया। प्रौद्योगिकी यानी कि टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाना लगा, नई नई समय जो भी नए नए उपकरण थे, नए नए सॉफ्टवेयर थे, उनको बनाया जाने लगा। ब्रेल प्रिंट हुआ, ऑडियो बुक्स हुआ, साइन लैंग्वेज हुआ और बहुत सारे ऐसे ऐप जो बच्चे को पढ़ने में मदद करते हैं, जो हमारी असिस्टिव टेक्नोलॉजीज़ हैं, ऐसे उपकरणों का प्रयोग किया जाने लगा और ई लर्निंग प्लेटफॉर्म बच्चों को प्रोवाइड कराया गया, जहां पर बच्चा ऑनलाइन शिक्षा ले सके और दिव्यांग बच्चे को कस्टमाइज करके, एडेप्टेशन करके चीज़ों को दिया जा सके और सुविधाएं उनको मिल सकें। जो भी स्वयंसेवी संस्थान हैं इनको भी यहाँ पर जोड़ा गया और क्षेत्र में बच्चे सक्रिय रह सकें, केवल सरकार के साथ मिलकर ही नहीं बल्कि हमारे जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन हैं ये भी बेहतर रूप से बच्चों को बेहतर बनाएं और भैया क्या जो भी मनोवैज्ञानिक है या चिकित्सकीय सहायता है बच्चे को मिल सके और वह सही ढंग से बेहतर हो सके। तो ये आपका 21वीं सदी की शिक्षा, जो कि जहाँ पर समावेशी शिक्षा को जोड़ा गया, बहुत सारे एक्ट भी लाए गए और बच्चों के लिए तकनीकों पर भी काम किया गया, असिस्टिव डिवाइसेस भी जोड़ी गई। तो इस प्रकार से बहुत छोटा था यूनिट 1.2 आपका समाप्त होता है।
अब हम लोग नेक्स्ट यूनिट जो आपकी रहेगी यूनिट 1.3 रहेगी। चैनल पर पहली बार थे, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन में ऑल का ऑप्शन प्रेस कर लीजिएगा और सभी मित्रों तक एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। देश का नंबर वन Exam Tricky परिवार चैनल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता है। मिलता हूं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, बने रहिएगा आपके अपने चैनल Exam Tricky पर। धन्यवाद।